स्वागत है आप सभी का स्टैटिक जीके में। एक और इंफॉर्मेशन जो कि आपकी आज रिलेटेड है CTET के एग्जाम डेट से लेकर के, बहुत ही सटीक जानकारी आपको दूंगा, वो भी विथ प्रूफ के साथ। तो सबसे पहले आपको काम ये करना है कि पूरी की पूरी वीडियो को एंड तक जरूर देखना है, बीच में स्किप नहीं करना है, वरना आप बहुत ही अच्छी अच्छी इंफॉर्मेशन को खो दोगे। ठीक है, स्टार्ट करते हैं वीडियो को और सबसे पहले एक एक कॉमेंट को लेकर के चलते हैं और आपके सारे डाउट्स क्लियर करते हैं कि आपके पेपर्स कब होने वाले हैं। सबसे पहला कमेंट आया था, उसी कमेंट को लेकर के आपके डाउट्स क्लियर हो जाएंगे और एक प्रूफ भी आपको दिखाऊंगा कि मैं जो चीज कह रहा हूं वो किस तरीके से सच है। देखिए, सबसे पहला कमेंट आया धर्मेंद्र कुमार का कि सर CTET का एग्जाम अक्टूबर में होना चाहिए। भाई बिल्कुल होना चाहिए अक्टूबर में, लेकिन यहां पर एक डाउट्स क्लियर हो रहा है। अभी मैं आपको एक प्रूफ दिखाता हूं, वहां से वो डाउट्स आपके क्लियर होंगे। दूसरा भी आपका जो यशस्वी सिंह है, इन्होंने भी यही सेम चीज पूछी है, लेकिन जो थर्ड वाला कमेंट आया है, आप देखो श्रीन जमल का कमेंट आया कि सर ग्यारह अक्टूबर को एसआई का एग्जाम है और अट्ठारह को एसएससी वाला, तो बिहार में कैसे होगा। मैं आपको बताना चाहता हूं कि मैंने आपसे कहा था कि सितंबर में आपका एग्जाम नहीं होगा CTET का। बात आती है अक्टूबर में, तो हर संडे को ही पेपर होता है CTET का, और संडे के अलावा बहुत रेयरेस्ट केस होता है पेपर हो। तो चार अक्टूबर बचता है, ग्यारह अक्टूबर होता है। जो चार अक्टूबर का डेट है, मैं आपको बता दूं, अभी जल्द ही एक एडमिट कार्ड आया है, आईएएस का एडमिट कार्ड आया है, जिसका पेपर चार अक्टूबर को होगा। तो चार अक्टूबर को आपका CTET का एग्जाम होना हंड्रेड एंड वन परसेंट कैंसिल है, इस बात को आप ध्यान में रख लेना। ठीक है, आपने लिखा है ग्यारह अक्टूबर को एसआई का एग्जाम है। मैं आपसे कहना चाहता हूं कि जो CTET का एग्जाम होता है वो सेंट्रल लेवल पे होता है, उसको सीबीएसई कंडक्ट कराती है, इसका स्टेट के एग्जाम से कोई लेना देना नहीं है। इस बात को आप समझने की कोशिश करिएगा। अगर बिहार में कोई पेपर हो रहा है, उत्तर प्रदेश का कोई पेपर हो रहा है, किसी स्टेट का कोई पेपर हो रहा है, तो उस पेपर का आपके CTET exam से रत्ती भर भी कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है, एक परसेंट भी फर्क नहीं पड़ने वाला है। तो आप इस चीज को मत कहिए कि अट्ठारह को एसएससी है, ग्यारह को जो है एसआई का एग्जाम है, इसका आपके CTET के एग्जाम से कोई मतलब नहीं है। लेकिन हां, चार अक्टूबर को मैंने आपको बताया कि आईएएस का पेपर है, तो इस दिन आपका CTET का एग्जाम नहीं होने वाला है। मैं अक्सर ऑनलाइन पढ़ता हूं न्यूज़पेपर, ऐसे ही मैं हिंदुस्तान पेपर ऑनलाइन पढ़ रहा था, वहां पर मुझे एक इंफॉर्मेशन मिली, वो इंफॉर्मेशन मैं आपको साथ शेयर करना चाहता हूं। लेकिन जरूरी यह है कि सबसे पहले आप सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को, जिससे ज्यादा से ज्यादा नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच जाएं ऐसी सारी इंफॉर्मेशन के। देखिए यहां पर लिखा हुआ है CTET exam date 2020 जल्द जारी हो सकती है। यहां पर यह चीज लिखी हुई है और यहां पर उन्होंने पूरा वेबसाइट वगैरह का फालतू चीज भर दी है।
यहां पर नीचे थोड़ा सा चीज यहां पर लिखा हुआ है कि बच्चे जो है जिससे तारीख के अनुसार परीक्षा की तैयारी कर सके, और यहां पर तारीख का इंतजार हो रहा है। अब एक चीज यहां पर ये थोड़ा सा आप समझने की कोशिश करना, मैं नीचे आ रहा हूं और यहां पे वो पूरे बकवास यहां ऊपर लिखे हैं, नीचे यहां हमारे काम की चीज लिखी हुई है कि ऐसी उम्मीद जताई जा रही है कि यह परीक्षा सितंबर के आखिरी सप्ताह में, तो मैंने सितंबर बता दिया आपका कि खत्म है, अक्टूबर में आयोजित की जा सकती है। इसके साथ साथ नीचे देखिए लिखा हुआ है, इसके साथ यह भी उम्मीद जताई जा सकती है कि परीक्षा दिसंबर में आयोजित की जाए। मैं आपको एक चीज बता दूं, यहां पर बात सितंबर की की गई, यहां पर बात अक्टूबर की की गई, लेकिन यहां पर बात नवंबर की नहीं की गई है। तो आपको यह चीज जानना बहुत जरूरी है कि नवंबर में बहुत सारी छुट्टियां होती हैं। आपको पता है आपका दीपावली भी नवंबर में पड़ता है, तो दीपावली एक ऐसा फेस्टिवल है जो पांच से छह दिन की छुट्टी विथ संडे बहुत जल्दी कवर कर लेता है। तो समझ लो कि आप बहुत सारे ऐसे फेस्टिवल पड़ते हैं नवंबर में, तो नवंबर में होने के चांसेस कम है। अगर आपका पेपर अक्टूबर में नहीं होता है तो आपका पेपर दिसंबर में होगा। नवंबर में होने के chances rarest in the rarest case में होता है, क्योंकि ऐसा पॉसिबल होता है कि छुट्टियां बहुत पड़ जाती हैं। ठीक है, तो आप ये मान के चलो कि चार अक्टूबर को भाई पेपर आपका नहीं है, काफी टाइम आपके पास है। इस चीज को आप समझने की कोशिश करना, डाउट्स आप मत रखा करो, वीडियो को आप पूरा देखा करो, और तब भी अगर आपको कोई भी दिक्कत आती है तो इसी तरीके से जैसे बहुत सारे लोग क्वेश्चन पूछते हैं, आप भी कमेंट सेक्शन में क्वेश्चन पूछ सकते हैं। कोई भी दिक्कत होगी तो नेक्स्ट वीडियो में आपके कमेंट को इंक्लूड करके आपके डाउट्स को सॉल्व किया जाएगा। और यहां पर मैं कंक्लूड करता हूं यह चीज कि आपका पेपर सितंबर में नहीं होगा, चार अक्टूबर को नहीं होगा। दो डेट आपके साथ बचती है अक्टूबर में, एक होती है अट्ठारह अक्टूबर और एक बचती है हमारी पच्चीस या छब्बीस अक्टूबर। अगर इन दोनों डेट में आपका पेपर हो गया सीटेट का तो वेल एंड गुड है। अगर इस डेट में आपका पेपर नहीं होता है तो आप ये मान के चलना कि पेपर अब आपका फिर दिसंबर की तरफ जो है बढ़ जाएगा, क्योंकि नवंबर में होने के चांसेस बहुत कम हो जाते हैं। आप ट्वेंटी परसेंट मान के चला करो, क्योंकि मैंने आपको बताया छुट्टियां बहुत सारी हो जाती हैं। ठीक है, I hope कि वीडियो आपको बहुत हेल्पफुल लगी होगी। थोड़े बहुत डाउट्स आपके जो भी होंगे क्लियर हो गए होंगे। अगर अभी भी कोई भी डाउट्स आपके पास है तो कमेंट सेक्शन में लिखना, मैं वहां पर रिप्लाई कर दूंगा। अगर मुझे लगेगा कि आपका कमेंट बहुत इंपॉर्टेंट है तो मैं उसको वीडियो में इंक्लूड जरूर करूंगा। ठीक है, तो thank you so much for watching this video. Keep smiling, stay home, stay safe. <coughs>